सब्सक्राइब कीजिए Amina Boutique चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पे ताकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
हेलो फ्रेंड्स, Amina Boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको Kitchen Apron बनाना बताऊंगा कि आप उसको किस तरीके से बहुत आराम से घर पे बना सकते हैं। तो ये सीखने और समझने के लिए इस वीडियो के एंड तक जरूर देखिए। और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अब देखिए इसके अंदर जो मैं बनाने जा रहा हूँ, आपका ये जो अगर 40 इंच का रज होता है, जैसे कि मैं इसे नाप के दिखाता हूँ, यह है 17 इंच। अगर आपका 40 इंच का रज होता है या 42 इंच का, तो एक मीटर में आपका ये आराम से बन जाएगा। लेकिन इसके अंदर जो है मैंने लिया है कपड़ा डेढ़ मीटर, ठीक है, डेढ़ मीटर का मैंने कपड़ा लिया है डबल में, क्योंकि ये छोटा रज है। अब इसके अंदर सबसे पहले जो काम हमें करना है वो ये करना है कि ये जो किनारी होगी ना, इस किनारे को हम कटिंग कर लेंगे, क्योंकि हमें इसकी जो है पट्टी बनानी है। तो मैं इसको इस तरीके से कटिंग कर लेता हूँ। कटिंग करने के बाद देखिए ये हिस्सा बंद वाला है, इसको मैं ऐसे रख लेते हैं डबल में ही। अब मैं आपको अभी दिखा भी देता हूँ। देखिए ये बंद में हिस्सा, यहाँ से ओपन वाला हिस्सा है, ठीक है। ये हमने पट्टी कटिंग कर ली है, तो आप ये वाला हिस्सा देख सकते हैं। अब बहुत ही सिंपल है दोस्तों इसको बनाना, एक बार में आप सीख जाएंगे। अब देखिए सबसे पहले हमें एक निशान लगाना है यहाँ पर, जो कि बिल्कुल सीधा निशान लगाना होगा। अब निशान लगाने के बाद इसकी लंबाई आपको जितनी रखनी है आप उसका निशान लगा लीजिए। जैसे मान लीजिए हमें 30 इंच की लंबाई रखनी है, ठीक है, मैं टोटल यहाँ पर साढ़े तीस पे निशान लगा लेता हूँ। साढ़े तीस के बाद जो हमें निशान लगाना है वो लगाना है हमें यहाँ पे पौने दस इंच पे, ठीक है। इस तरीके से निशान लगाना है। इन दोनों निशानों को हम सीधे फुट्टे की मदद से सीधा करेंगे। उसके बाद ऊपर वाली जो साइड है यहाँ पर हमें जो है निशान लगाना है 11, यानी उसका हाफ साढ़े पाँच इंच पे। इस तरीके से आपको निशान लगाना है। नीचे की साइड में आप जो है पौने छः, छः पे ऐसे निशान लगा लें। इसको करेंगे सीधे फुट्टे की मदद से सीधा। और अब जो यहाँ पर इसकी जो चौड़ाई होगी, तो इसकी जो चौड़ाई लेनी होगी दोस्तों वो लेनी है आपको 10 है, तो हम यहाँ पे साढ़े दस पे निशान लगा लेते हैं इस तरीके से, ठीक है, क्योंकि हमारा दबाव भी इसी के अंदर हो जाएगा। तो ये देखिए हमने निशान लगा लिया। इस निशान को हम करेंगे इसको इस सीधे फुट्टे की मदद से सीधा। और अब सिंपल दोस्तों यहाँ पर जैसे हम आर्महोल का एक निशान लगाते हैं, आपको ये ऐसे निशान लगा लेना है। और अब कर लेंगे इसकी कटिंग। और बिल्कुल निशान पे आपको नीचे तक इसकी कटिंग करनी है और ये बहुत ही जल्दी बन जाएगा। आप अगर इसे मेरे को देख के बनाएंगे तो बहुत आराम से बहुत जल्दी आप इसको बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये दो आपके सेम कटिंग हो जाएंगे। उसके बाद हमें एक पॉकेट के लिए चाहिए, तो हम देखिए यहाँ पे हमारा कपड़ा है, इस कपड़े को हम कटिंग करेंगे।
अब कटिंग करने के बाद यहाँ पे हमें पॉकेट के लिए कटिंग करनी है, तो हम इसको इस तरीके से डबल में यहाँ पे हमको ये करना होगा फोल्ड इसको ऐसे करके, ठीक है। ये ऐसे पहले फोल्ड होगा। अब लेंथ हमें यहाँ से नापनी है, तो हम पहले एक निशान इस तरीके से सीधा निशान लगा लेते हैं। अब निशान लगाने के बाद इसकी जो चौड़ाई रखनी है वो हमें यहाँ पे लगाना है निशान साढ़े सात इंच पे, नीचे भी साढ़े सात पे निशान लगाएंगे और इसको इस तरीके से सीधा निशान लगा लेंगे और इन दोनों निशानों को करेंगे हम सीधा कटिंग। इधर भी कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद ये हिस्से को आपको ऐसे फोल्ड करना है, तो आप यहाँ पर बहुत आसानी से दोस्तों कट लगा लें ताकि फोल्ड करने में आपको आसानी रहे, इक्वली आपका फोल्ड हो जाए। अब देखिए मैंने कट लगा लिया। अब कट से हम इसे ऐसे फोल्ड कर लेते हैं। अब जो लंबाई में हमें निशान लगाना है तो दोस्तों इस तरीके से आपको यहाँ पर निशान लगा लेना है, साढ़े सात या आठ, जितनी आप बड़ी पॉकेट चाहें। तो मैं यहाँ पे आठ पे निशान लगा लेता हूँ और इसको सीधे फुट्टे की मदद से ऐसे निशान लगाना है और सिंपल इसको कर लेना है यहाँ पे कटिंग। अब कटिंग करने के बाद इसको हमें ऐसे डबल में करना है, ठीक है। ये देखिए डबल में हो गया। डबल में होने के बाद यहाँ पर हमें हल्का सा तिरछे में इस तरीके से पॉकेट की शेप दे देनी है, ठीक है। मैं यहाँ पे से फुट्टा रख के ऐसे निशान लगाता हूँ और यहाँ पे कर लूँगा इसको कटिंग। कटिंग करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सब कुछ कटिंग हो चुका है। अब हम चलते हैं मशीन पे और मशीन पे चलने के बाद हम आपको इसकी Stitching बताते हैं। तो देखिए Stitching के लिए हमें सबसे पहले एक हिस्सा लेना होगा, जैसे हमने ये ले लिया, ठीक है। इसको लेने के बाद बहुत ही सिंपल है दोस्तों इसको बनाना। अब जैसे ये हिस्सा सीधा है तो हमें उल्टी तरफ से इसको ऐसे फोल्ड करना है और ऐसे फोल्ड करने के बाद हमें इसको ऐसे इस तरीके से एक पैर मोड़ना है और इस पर लगानी है हमें सिलाई, ठीक है। इस तरीके से हमें इस पर एक पैर मोड़ के इस पर सिलाई लगानी है, ठीक है। तो देखिए किस तरीके से मोड़ रहा हूँ मैं, इसी तरीके से आपको मोड़ के यहाँ पे सिलाई लगानी होगी। और जब यहाँ पर आएंगे आप तो यहाँ पे आपको इस तरीके से फोल्ड कर देना है। देखिए सिलाई लगानी है और मैंने डाल का धागा लिया जिससे कि आप क्लियर देख भी पाएँ। और अब इसको एक एक पैर करके मोड़ना पड़ेगा और पूरा मोड़ के मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि हमने जहाँ से हमने स्टार्ट करा है सेम आपको मोड़ते हुए लाके वहीं पे ख़त्म करना है। तो देखिए एक एक पैर इस तरीके से मोड़ना है और जहाँ पे आपका और हिस्सा है वहाँ पे आपको खींचना नहीं है। अगर आप खींचेंगे तो ये हिस्सा जो है आपका बढ़ जाएगा। तो आराम से हल्के हाथ से आप इसको इस तरीके से कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे फोल्ड कर लिया, अब यहाँ पर भी हम इसी तरीके से फोल्ड कर लेते हैं और नीचे तक इसको ऐसे फोल्ड करेंगे। देखिए एक पैर का ऐसे फोल्ड करते जाएंगे।
और यहाँ पर भी इसको एक पैर का फोल्ड करेंगे। अब देखिए यहाँ से हमने स्टार्ट करा था एक पैर का फोल्ड करते हुए नीचे तक आ गए। अब यहाँ से आपको सेम उसी तरीके से एक पैर का फोल्ड करते हुए यहाँ पे लाके उतार देना है सिलाई, और सेम दूसरे वाले हिस्से को भी आपको इसी तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसको इस तरीके से फोल्ड कर लिया, ठीक है, इसको भी, और हमने अपने पहले वाले को भी फोल्ड कर लिया था। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, हम इसमें एक पल्ला ले लेंगे, इसको अलग रखेंगे, ठीक है। अब जो पॉकेट हमने तैयार करी थी, ये पॉकेट है, इसको हमें सिंपल इस तरीके से फोल्ड करना है कट के बराबर से, और यहाँ पे लगानी सिलाई। यहाँ पे हमने लगा ली सिलाई। अब सिलाई लगाने के बाद या तो आप इसे प्रेस से इस तरीके से सेट कर लें, नहीं तो मैं आपको सिंपल तरीका बताता हूँ। देखिए मैं इसको आधा इंच का फोल्ड करके यहाँ पे डाल रहा हूँ कच्चा। इस सिलाई को हम बाद में खोल लेंगे, ठीक है। इसको आधा इंच ऐसे फोल्ड करके हम कच्ची सिलाई लगानी है, इस सिलाई को हम बाद में खोलेंगे और इसको बिल्कुल इक्वल इसी तरीके से फोल्ड हमें करना होगा ऊपर तक। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको इस तरीके से फोल्ड करके देखिए सेम ऐसे फोल्ड करते जाना है आपको। ये देखिए सिलाई लगा दी हमने। अब छोटी सिलाई करने के बाद जब सिलाई को आप छोटी कर लेंगे, फिर इसको हम ऐसे उतार के यहाँ पे धागे को कर लेंगे कटिंग, और इसको हम ऐसे डबल में मिलाएंगे, ठीक है। इसको ऐसे डबल में मिलाना है, एक इक्वल हो गया। अब यहाँ पर इसको नाखून लगा देना जिससे कि इस पर क्रीज बन जाएगी, ठीक है। इस तरीके से हमने नाखून लगा देना। अब ये हमारी क्रीज बन चुकी है। अब हमें ये वाला हिस्सा लेना है और ये साइड में सीधी तरफ से आपको यहाँ पर साढ़े ग्यारह इंच पे आपको निशान लगाना है इस तरीके से। और देखिए साढ़े ग्यारह इंच पे आपको क्रीज दिखती होगी, बहुत ही क्लियर। इस तरीके से आपका यहाँ पे निशान हो गया। अब हमें अपनी पॉकेट लेनी है, इसको इस तरीके से रखना है, ठीक है, क्रीज से क्रीज मिलाकर। आप चाहे तो इसे सेंटर में कच्चा भी कर सकते हैं, ठीक है, जिससे कि आप बिल्कुल इक्वल लगा पाएँ। लेकिन मैं डायरेक्ट दोस्तों इसको पॉकेट लगाऊंगा। तो देखिए मैं स्टार्ट करूँगा, आप चाहे कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ इसे। इस पॉकेट को करूँगा दोस्तों मैं पक्का, और इसे सेंटर मिला के अच्छी तरीके से सिलाई लगाऊंगा। फिर इसको ऐसे घुमा के इस पर भी सिलाई लगाऊंगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको यहाँ पे पूरी पॉकेट में सिलाई लगा के इसे पक्का करके उतार लेना है और कच्ची सिलाई को खोल लेना है।
तो देखिए यहाँ पर जो है हमने इस तरीके से लगा के कच्चा खोल दिया, इसको हम अलग कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे ना एक पट्टी कटिंग करी थी हमने शुरू में, ठीक है। उस पट्टी को ऐसे लेना है, ऐसे फोल्ड करके किनारे वाले हिस्से को ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे लगानी सिलाई, और इसको इसी तरीके से दोस्तों पूरा फोल्ड करना है इक्वल, ठीक है, फिनिशिंग के साथ, और यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। तो इसी तरीके से आपकी पट्टी बन जाएगी। तो पूरी पट्टी को आप इसी तरीके से तैयार कर लीजिए। तो ये देखिए यहाँ पे हमने पट्टी को तैयार कर लिया है, जितनी पट्टी हमें चाहिए हमने उतनी तैयार कर ली है। इसको हम अभी अलग रख देते हैं। और उसके बाद देखिए हम इसको ऐसे रखेंगे, ये नीचे वाली साइड है, ये ऊपर वाली साइड है और ये उल्टी साइड है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें, ठीक है। मैं यहाँ पे निशान लगा देता हूँ। दोस्तों वीडियो में टाइम लग रहा है लेकिन बनाएंगे आप तो बहुत जल्दी आपकी बन जाएगी। अब देखिए इसको जहाँ पे हमने पॉकेट लगाई थी, ठीक है, ये वाला हिस्सा है, यहाँ पे हमने पॉकेट लगाई थी, इसको हमें क्या करना होगा, इसको हमें ऐसे पकड़ के, क्योंकि हमने एक एक पैर का पहले फोल्ड कर रखा है, इसको ऐसे करना है। अब यहाँ पर हमें लगानी है सिलाई, इस तरीके से हमें यहाँ सिलाई लगानी, यहाँ करेंगे हम पक्का। चाहे तो आप सिलाई के ऊपर भी सिलाई लगा सकते हैं, ठीक है, लेकिन आप यहाँ पर मैं किनारे पे सिलाई लगा रहा हूँ। इस तरीके से यहाँ पे सिलाई लगाएं और इस धागे को कर लेंगे हम यहाँ से कटिंग। इस तरीके से आपको यहाँ पे सिलाई लगाते हुए आना है और ये वाला हिस्सा आपका बिल्कुल इक्वल आए तो इसे आप ऐसे पहले पकड़ लें और इसको यहाँ पे सिलाई लगाते हुए आएंगे। और सिलाई लगाने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ से एक पट्टी लेनी है आपको। अब ये पट्टी कितने इंच की कटेगी ये आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पर हम इसे नापते हैं, ये देखिए यहाँ पर आपको साढ़े उन्नीस इंच की पट्टी कटिंग करनी है एक, और एक साढ़े उन्नीस इंच की और कटिंग करनी है। इसको हम अलग रख देते हैं, ठीक है। अब आपको यहाँ पर इस तरीके से ऐसे नापना है और यहाँ पे जो पट्टी कटिंग करनी है वो करनी है चौबीस इंच की। तो ये देखिए चौबीस इंच आ गया, जो एक्स्ट्रा है आप उसे कटिंग कर दो। ये गले में आएगी तो इसको हम अलग रख लेते हैं, जो साइड में लगेगी उसको हम अलग रख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एक पट्टी लेनी है सिंपल और इसको इस तरीके से यहाँ पर ऐसे लगाना है आधा इंच के अंदर इस तरीके से, और यहाँ सिलाई लगानी होगी। इसे करेंगे पक्का मजबूती से, फिर इसको ऐसे पकड़ के यहाँ पर देखिए ये जो हिस्सा है यहाँ पर इसे आराम से ऐसे रखना है, यहाँ लगानी है इस पर सिलाई, और ये दोनों चीज़ें जुड़ती हुई आनी चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ऐसा नहीं कि ऊपर नीचे हो जाए। अब इसको हम यहाँ पे पहले मिला लेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने मिला लिया इसको इस तरीके से, क्योंकि गोलाई है तो यहाँ पर फिनिशिंग से सिलाई लगे, तो इसको हम इस तरीके से बिठाते हुए यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे।
और जब हम यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आने के बाद हम किस तरीके से सिलाई लगाएंगे, देखिए बहुत ही ईजी है। ये हमारी साइड की पट्टी है, हमने जो है चौबीस इंच की जो पट्टी कटिंग करी थी वो ये है, ठीक है। इस पट्टी को हमें यहाँ पर आधा इंच के आसपास सीधी पट्टी को ऊपर रखेंगे, इस तरीके से रखना है और यहाँ पे सिलाई लगानी है और इसको इस तरीके से लेके यहाँ करना पक्का, मजबूती से पक्का कर लें। अब इसको हम ऐसे पकड़ेंगे, ठीक है, देखिए, और ऐसे पकड़ने के बाद यहाँ पे लगाएंगे हम सिलाई। और उसके बाद इस पट्टी को अच्छी तरीके से ऐसे पकड़ के बिल्कुल इक्वल आए और इसको हमें सेम उसी तरीके से लगा देना है। और लगाने के बाद अब इस पे लगाएंगे हम सिलाई और यहाँ पे कोने पे करेंगे पक्का और उसके बाद हम इसे ऐसे घुमा लेंगे। तो देखिए यहाँ तक का हिस्सा पूरा लग चुका है आपका। अब सिंपल दोस्तों यहाँ पे सिलाई लगाते हुए यहाँ पर इस पट्टी को ऐसे लगा दें और फिर पूरी सिलाई जोड़ते हुए, ठीक है, यहाँ पर ला के आप इसे पक्का करके उतार देंगे। फिर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी फाइनल ये बन के तैयार हो चुका है। आपको मैं बैक साइड से भी दिखा देता हूँ, इस तरीके से आएगा। और ये मैंने नॉर्मल कपड़ा लिया है, आप मोटा कपड़ा और कॉटन का कपड़ा लें क्योंकि ज़्यादातर अप्रैल में वही चलता है। अब देखिए इसको सिंपल ये आपके इस तरीके से आ जाएगा। आप इसको यहाँ पे आराम से ऐसे बांध लीजिए, ठीक है, यहाँ पे कुछ सामान रखने के लिए। तो ये आपका तैयार है। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.